विडियो एक लेडी का रिविव विडियो है अलेक्सप्रिस ने मुझे लेडी लाइट वेजा है रिविव करने के लिए तो आज मैं रिविव करने वाला हूँ नॉब साइट का N18 LED लाइट्स जो की H4 मॉडल है जाने की 2 बीम है जो बाइक के लिए उस होता है हाई बीम लो बीम वह वाला मॉडल है यह तो यह था इसका पैकेज यह था इसका मैनॉफेक्टरिंग डिटेल्स और चलिए अन्बोक्स करते है इसे इसे पैकेज काफी ओर्डिनरी सा था खास नहीं था और इसका अंदर हमें मिल जाता है एक गलव्स और एक यूजर मैनुल तो मैनुल में आपको बस मिल जाता है कुछ स्पेसिफिकेशन जिसमें आप यहाँ पर पॉज करके यह देख सकते हैं यह वाटर रिजिस्टेंट है IP68 20 वाट का है इसका जो बॉड़ी है वो एविएशन अलुमुनियम से बनी है जो की बहुत अच्छा हीट डिसिपेशन के यह फेमस है चलिए लाइट की तरफ जैसे कि ग्लाव्स दिया गया है तो मैं ग्लाव्स पैन के इसे रिव्यू करने वाला हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं यह बहुत ही छोटा है क्योंकि इसका जो ड्राइवर यूनिट होता है वो सेपरेट बाहर आता है जो यह ब्लैक कलर का आप देख सकते हैं मोडियूल इसके अंदर ही इसका ड्राइव यूनिट है तो इसका दो एडवंडिज है एक तो आपका ल Y19 चीप जो कि ये वाला मॉडल में यूज हो रहा है और एक है क्री LED चीप तो CSP Y19 चीप में हीट जो जनरेट होता है वो क्री से बहुत कम जनरेट होता है तो इसके लिए कोई फैन की जरूरत नहीं पड़ता दूसरी बाद मैं कहना चाहूंगा कि बाइक में अगर आप लगा कर सकता है तो तीसरा बाद मैं करना चाहूंगा कि इसका बेस प्लेट जो है वो फुली रोटेटिबल है यानि कि हाउजिंग में लगाने के बाद अगर आपका बल्ब टेरा नजर आ रहा है आप उसे रोटेट करके सीधा कर सकते हैं चलते हैं इसके साइज की तरफ तो यहा पर अब देख सकते हैं इसका जो टिप है वो बहुत ही नेरो है तो एक बात अपको ध्यान में रखना है जब ही आप कोई LED लाइट खर दिये तो यह ध्यान में रखिए कि यह टिप जो होता है यह जितना छोटा होगा जितना नेरो होगा उतका लाइटिंग उतना ही तो इसे इंस्टल करने के लिए पहले हमको इसका बेस प्लेट को निकल लेना है उसके बाद इसे लागाना है काफी आसान अप खुद ही लगा सकते है क्योंकि यह एक ही डिरिक्शन में लगेगा क्योंकि इसका तीन जो लेग होता है उसका एक बड़ा होता है तो आप कोई दूसरी तरीके से इसे लगा नहीं पाएंगे तो सबसे पहले जो हम करेंगे इसके उपर डस्ट कैप लगा लेंगे तो डस्ट कैप इस मास्ट है तो डस्ट कैप अब बिल्कुल लगाई है नहीं तो आपको जो धूल, मिटी, पानी की पानी आता है, वो सारी रिफ्लेक्टर के अंदर चला जाएगा और रिफ्लेक्टर अपको डेमेज हो जाएगा फॉगी हो जाएगा कुछ दिर बाद ही तो इसे लगाने के बाद हम जब बल्ब लागाएंगे तो आपको ध्यान में रखना है रिफ्लेक्टर नीचे की तरफ फेस होनी चाहिए नीचे की तरफ फेस होते हुए इसे आपको अंदर इंसर्ट करना है और उसके बाद इसे फुली क्लॉक्वाइज रोटेट करना है अब अब देख सकते हैं यहाँ पर यह थोड़ा यह है जो लाइट आप देख रहा हैं यहाँ परकिंग लाइट यह है इसका लोव बीम और इसके बाद यह है हाई भीम तो अब देख सकते हैं सेंटर में जो डाक स्पॉट होता है यह एलीडी का कैजर येलीडी में आपको डाक स्पॉट दीगेगा जिसका tip पाला part narrow नहीं होता उसका अंदर आपको एक dark spot मिलेगा तो इसमें वो dark spot नहीं है Center में बिल्कुल bright light है High beam में थोरा dark spot आपको दिख रहा होगा पर वो negligible है चलिए अब इसे road test करते हैं Left में है हमारा stock halogen bulb और Right में है हमारा LED bulb तो यहां पर अब देख सकते हैं LED में चारों तरफ बिल्कुल ही कोई डार्क स्पोर्ट नहीं है Halogen में जब अब देख सकते हैं मेरा Left और Right साइड में बाइक के पास कुछ डार्क स्पोर्ट जिनरेट हो रहा है पर LED में ऐसा कोई डार्क स्पोर्ट जिनरेट नहीं हो रहा है और Illumination Halogen से बहुत बढ़िया तो नहीं कहूंगा पर अच्छा है डेफिनेटली अच्छा है तो चलिए फूल स्क्रीन में देख लेते हैं इसका Illumination कैसा आ रहा है तो यह था इसका Illumination तो मैं यहाँ पर दो External Fog Lights लगा रहा हूँ पर अभी यह Off है फिलाल तो अगर आपको यह Fog Light का Review चाहिए यह है इसका Fog Light देख सकते हैं तो Fog Light जलाने के बाद यह LED कुछ खास नहीं दिख रहा मेरा Fog Lights बहुत ही Intense है तो इसके साथ Int करते हैं आज का वीडियो नेक्स वीडियो इसके अपडेट पाने के लिए सबस्क्राइब रहे है चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई